गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Sita Soni, assistant professor department of zoology, GHS government PG college Sujangarh. आज हम इम्यूनोलॉजी के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ये बीएससी पार्ट सेकंड के लिए है और सेकंड बुक जो है, पेपर सेकंड जो है उसका टॉपिक है। तो कोई भी पदार्थ एंटीजन है या नहीं, उसमें ये निम्न गुण होने चाहिए, यानी एंटीजन के लिए कुछ विशेष प्रकार के गुण होने चाहिए। इसी आधार पर जो है हम ये निर्धारित कर सकते हैं कि ये एंटीजन है या नहीं है। एंटीजन होने के लिए सबसे पहला जो गुण है वो है उसका साइज। तो एंटीजन जो है ये काफ़ी बड़े आकार के होते हैं या हो सकते हैं। आठ हज़ार से अधिक आणविक भार वाले ये कण होते हैं। जैसे हीमोसाइनिन, इसका आणविक भार जो है वो छः पॉइंट सात मिलियन होता है। एंटीजन सिटी का गुण रखते हैं। दूसरा जो इसमें है वो है रासायनिक प्रकृति कि एंटीजन जो है वो प्राकृतिक रूप में प्रोटीन या पॉलीसेकेराइड होते हैं। प्रोटीन के संयोजन से इनकी एंटीजन सिटी में वृद्धि की जा सकती है। तीसरा गुण जो है ऊतकीय एंजाइम के प्रति सुग्राहिता, तो केवल वे ही पदार्थ एंटीजन की भांति कार्य करते हैं जिनका उपापचय ऊतकीय एंजाइम की क्रिया के परिणाम स्वरूप हो सके। शरीर में एंटीजन के प्रवेश के पश्चात परपोषी एंजाइम की सहायता से इनके छोटे-छोटे टुकड़े कर देते हैं और इन टुकड़ों में एंटीजन के निर्धारक होते हैं। फॉरेन पार्टिकल्स, केवल वही फॉरेन पार्टिकल्स या सबस्टेंसेस एंटीजन हो सकते हैं जो प्राणी के लिए बाहर से शरीर में प्रवेश करते हों। एंटीजन स्पेसिफिसिटी की एंटीजन के स्पेसिफिसिटी के आधार पर त्रिविम रासायनिक होता है, ये स्टेरियोकेमिकल होता है। प्रतिजन अणु पर एंटीजन डिटर्मिनेशन की स्थिति एंटीजन की विशिष्टता का निर्धारण करती है। इस प्रकार से जिनके अंदर ये गुण पाए जाते हैं वो एंटीजन होते हैं। नेक्स्ट जो हमारे हैं इसके अंदर वो है Heptens. Heptens क्या होते हैं, देखिए कि Heptens कम आणविक भार यानी आठ हज़ार से कम वाले पदार्थ होते हैं जो अन्य बड़े अणुवाहक के साथ में संयुक्त होकर एंटीजन की भांति कार्य करते हैं। स्वयं प्रत्यक्ष से हेप्टेन प्रतिरक्षी प्रतिक्रिया उत्पन्न नहीं कर सकते। Heptens जो है वो कार्य के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, जटिल और सरल। कॉम्प्लेक्स Heptens जो है वो विशिष्ट प्रतिरक्षी के साथ अवक्षेपण हो सकता है इनका, और सिंपल Heptens जो है ये अवक्षेपण नहीं होता है इनका। ये विशिष्ट प्रतिरक्षी के प्रतिजन या जटिल Heptens के साथ अवक्षेपण को संदमित करने का कार्य करते हैं।
नेक्स्ट जो आपके इसके अंदर आती हैं टॉपिक वो है एंटीबॉडीज। क्या होती हैं एंटीबॉडी? एंटीबॉडी जो है एक विशेष प्रकार का प्रोटीन होता है जो रक्त या अन्य ऊतकीय द्रव्यों में एंटीजन के प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न किए जाते हैं। ये विशिष्टता युक्त होते हैं, इसलिए संबंधित एंटीजन से संयोजन करते हैं। शरीर में एंटीबॉडी सुरक्षा का कार्य करते हैं और रोग से सुरक्षा करने का कार्य करते हैं। इसी प्रकार टिसेसियस और कबेट ने बताया था कि एंटीबॉडी पदार्थ शरीर में विशेष प्रोटीन गामा ग्लोबुलिन के समान होते हैं और उसके बाद ही एंटीबॉडी को गामा ग्लोबुलिन कहा जाता है। यानी इस खोज के बाद ही एंटीबॉडीज़ को हम गामा ग्लोबुलिन भी कहते हैं। उन्नीस में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एंटीबॉडी के प्रतिरक्षा क्रिया के आधार पर इन्हें इम्यूनोग्लोबुलिन नाम दिया था। यदि हम इनकी स्ट्रक्चर देखें, संरचना देखें, तो वो इस प्रकार है कि इम्यूनोग्लोबुलिन ग्लाइकोप्रोटीन के बने होते हैं, जिसके प्रत्येक अणु में चार पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं पाई जाती है। ये श्रृंखलाएँ डाइसल्फाइड बंधों के द्वारा जुड़ी रहती हैं। ये श्रृंखलाएँ दो प्रकार की होती हैं, लाइट पॉलीपेप्टाइड चेन या एल चेन और हैवी पॉलीपेप्टाइड चेन या एच चेन। पहली इसमें है लाइट पॉलीपेप्टाइड चेन या L chain. Light polypeptide chain जो है ये एक जोड़ी होती है तथा इनका आणविक भार लगभग बाईस हज़ार से पच्चीस हज़ार तक होता है। एल चेन के अंतिम सिरे पर नाइट्रोजन उपस्थित होता है। इस सिरे को अमीनो शीर्ष भी कहा जाता है। इस सिरे से एंटीजन संयुक्त होता है। दूसरा जो चेन है वो है हैवी पॉलीपेप्टाइड चेन। ये भी एक जोड़ी होती है। इसका आणविक भार जो है वो पचास हज़ार से पचपन हज़ार के मध्य में होता है। ये श्रृंखलाएँ प्रत्येक प्रतिरक्षी में भिन्न भिन्न प्रकार की होती है। इस श्रृंखला पर सी सिरा पाया जाता है। इसे कार्बोक्सिल टर्मिनल भी कहा जाता है। इस श्रृंखला से एंटीजन संयुक्त नहीं होते। प्रत्येक इम्यूनोग्लोबुलिन अणु में दो खंड पाए जाते हैं। पहला खंड जो है वो स्थिर या कांस्टेंट सेगमेंट कहलाता है। दूसरा परिवर्ती खंड या वेरिएबल सेगमेंट कहलाता है। पहला इसमें है स्थिर खंड, इसे एफ सी भी कहते हैं। इसमें अमीनो अम्ल का अनुक्रम एक प्रकार के इम्यूनोग्लोबुलिन में स्थिर रहता है। दूसरा है परिवर्ती या वेरिएबल सेगमेंट, इसे फेब से प्रदर्शित करते हैं। इसमें अमीनो अम्ल अनुक्रम जो है वो परिवर्तित होता है।
यह एंटीजन बंधन खंड बनाता है। यह खंड कुंजी का वह भाग होता है जो विशिष्ट प्रतिजन के साथ बंधन बनाने के लिए विशिष्टकृत होता है, यानी ये लॉक एंड की थ्योरी के ऊपर कार्य करता है। इम्यूनोग्लोबुलिन अणु का एंटीजन बंधन स्थल एमिनो टर्मिनल सिरे पर होता है। इसमें हल्की व भारी दो श्रृंखलाएँ होती है। इम्यूनोग्लोबुलिन पेप्टाइड श्रृंखलाओं के मध्य दो प्रकार के डाइसल्फाइड बंध पाए जाते हैं। दो प्रकार के डाइसल्फाइड बॉन्ड जो है, इनमें इंटरचेन डाइसल्फाइड बॉन्ड और इंट्राचेन डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं। आंतर श्रृंखला और अंतर अंतरा श्रृंखला डाइसल्फाइड बंध। पहला है आंतर श्रृंखला डाइसल्फाइड बॉन्ड। यह एक एक प्रत्येक परिवर्ती खंड में एवं तीन तीन प्रत्येक स्थिर खंड में बंधन लूप बनाते हैं। प्रत्येक लूप सघन वलन बनाता है, जिसे प्रभाव क्षेत्र कहते हैं। प्रत्येक प्रभाव क्षेत्र का पृथक कार्य होता है। परिवर्ती खंड के प्रभाव क्षेत्र विशिष्टीकृत एंटीजन बंधन स्थल बनाने के लिए उत्तरदायी होते हैं। दूसरा जो है इसमें वो है इंटरचेन डाइसल्फाइड बॉन्ड। यह बॉन्ड एल श्रृंखला और एच श्रृंखला के मध्य दो या फिर दो हेवी श्रृंखला के मध्य स्थित होते हैं। एच श्रृंखला का स्थिर खंड का पहला व दूसरे के मध्य का क्षेत्र हिंज रीजन बनाता है। यह क्षेत्र फ्लेक्सिबल होता है। नेक्स्ट आपके इसके अंदर आता है क्लासिफिकेशन ऑफ immunoglobulins. तो इम्यूनोग्लोबुलिन की जो क्लासिफिकेशन है रचना और कार्य की विशिष्ट विशिष्टता के आधार पर किया गया है और इनको पाँच भागों में डिवाइड करते हैं हम। Immunoglobulin G, immunoglobulin A, immunoglobulin M, immunoglobulin D और इम्यूनोग्लोबुलिन ई। इन पाँचों की ही जो है विशिष्ट प्रकार से इनकी विशिष्टता होती है। तो सबसे पहला जो इम्यूनोग्लोबुलिन है आपके वो है इम्यूनोग्लोबुलिन जी। तो इम्यूनोग्लोबुलिन जी जो है सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होता है, जो कुल कुल इम्यूनोग्लोबुलिन का 80 परसेंट भाग बनाता है। इसकी संरचना सामान्य गामा ग्लोबुलिन के समान होती है। इसमें पॉलीपेप्टाइड की चार श्रृंखलाएँ पाई जाती है। इसका आणविक भार एक लाख पचास हज़ार एवं सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट जो है सेवन एस होता है। दूसरे इम्यूनोग्लोबुलिन की तुलना में इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम होती है। इसकी जो हाफ लाइफ है वो तेईस दिन तक होती है और सीरम में सामान्यतः यह है आठ से सोलह मिलीग्राम प्रति मिलीलीटर मात्रा में पाया जाता है। इम्यूनोग्लोबुलिन जी ही एकमात्र ऐसा इम्यूनोग्लोबुलिन होता है जो मातृ शरीर से शिशु में प्लेसेंटा के माध्यम से स्थानांतरित होता है। इस एवं नवजात शिशु को प्राकृतिक निष्क्रिय प्रतिरक्षा प्रदान करने का यह कार्य करता है। नवजात शिशु में यह पर्याप्त मात्रा में संश्लेषित नहीं होता है। इम्यूनोग्लोबुलिन जी लगभग सभी प्रतिरक्षा क्रियाओं में भाग लेता है, जैसे कि अवक्षेपण, विष एवं वायरस का उदासीनीकरण और पूरक बंधन या कॉम्प्लीमेंट फिक्स फिक्सेशन। यह सामान्य प्रतिरक्षी के रूप में कार्य करता है और अधिकांशतः रुधिर व ऊतकों में संक्रामक कारकों के प्रति सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करता है। इस प्रकार से यह इम्यूनोग्लोबुलिन जी की जो है वो विशेषताएं पाई जाती है। Okay student, thank you, have a nice day.